नमस्ते, राम राम। Kharkhoda में मौजूद है, मेरा नाम सनी कौशिक है और चुनावी यात्रा पर आपको लेकर चला हूं और मेरे साथ कुछ लोग यहां पर मौजूद है। Kharkhoda की राजनीति को भी बेहतर जानते हैं और हरियाणा पर भी बात हो सकती है, तो इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर क्यों BJP बेहतर प्रदर्शन कर सकती है और क्यों इन्हें लग रहा है कि टक्कर दे सकते हैं। ये मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मैं BJP के ही एक प्रत्याशी के यहाँ पर मौजूद हूं, तो ऐसा तो हो नहीं सकता कांग्रेसी यहाँ बैठे हों, तो यही बात है कि BJP होगा। लेकिन आपसे ही शुरू करते हैं सर, एक बार तो थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे अपना।
जी, मेरा नाम एडवोकेट दीपक सतीजा है। मैं मेवात से तावड़ू का रहने वाला हूँ, पंजाबी समाज से हूँ और जब से 2014 से हमारी आदरणीय मनोहर लाल खट्टर जी की सरकार बनी है, हम सरकार के साथ हैं और पंचनद हमारी एक संस्था चल रही है, उसका मैं प्रदेश कार्यकारिणी का सदस्य भी हूँ। लगभग पिछले 17-18 साल से पवन भाई से मेरा बहुत ज़्यादा लगाव है, व्यक्तिगत लगाव कह सकते हैं, भाई है हमारा परिवार की तरह है। और जहाँ तक बात है सरकार की, तो जब से पिछले 10 साल में हमारे यहाँ, मैं मेवात में हूँ क्योंकि मेवात सबसे पिछड़ा इलाका बोलता है हरियाणा का, जब से मनोहर लाल जी की और देश में आदरणीय मोदी जी की सरकार बनी है, जब से हमारे यहाँ जितनी नौकरियाँ मिली हैं, ख़ास तौर से अगर मैं अपने मेवात की बात करूँ तो बिना खर्ची बिना पर्ची के, और ख़ास तौर से ऐसा कहा जाता है कि मुस्लिम थोड़ा सा हिंदू मुसलमान की या भाई मुस्लिम लोग BJP को सपोर्ट नहीं करते, इस तरीके की भी चर्चाएं होती हैं, मगर ऐसी कोई बात नहीं है। हमारी मेवात में लोग पूरा BJP को प्यार करते हैं, मनोहर लाल जी के प्रति, आदरणीय सैनी जी के प्रति या मोदी जी के प्रति बड़ा ही लगाव रहा है। और मेवात का जितना विकास, खास तौर से मैं अगर मेवात से हूँ इसीलिए मैं मेवात की बात ज़्यादा करूँगा, मेवात का जितना विकास पिछले दस साल में हुआ है, इतना कल्पनाओं में भी नहीं कर सकते थे हमारे लोग।
लेकिन फिर भी क्यों पिछड़े इलाकों में गिना जा रहा है? मैं अभी घूम के आया, महेंद्रगढ़ गया, नारनौल गया, उधर गया आपके वहाँ नूह में, लेकिन मेरे को तो विकास नजर आ नहीं रहा।
देखिए, विकास हमारे यहाँ बहुत है, मगर हमारे यहाँ एक मुख्य कारण है कि अभी हम, हमारा जो मुस्लिम समाज है ख़ास तौर से, वो एजुकेशन से थोड़ा दूर है। इसी वजह से हमारे यहाँ जो मतलब एक जो तरक्की की जो बात, उनको थोड़ा सा उसमें टाइम लग रहा है कि उनको, क्योंकि पिछले जब से देश आज़ाद हुआ है, जब से वहाँ शिक्षा के प्रति कोई विशेष ध्यान नहीं दिया गया। हालांकि जब से ये सरकार बनी BJP की, बहुत कॉलेज, बहुत यूनिवर्सिटी, हमारे यहाँ मेडिकल कॉलेज भी और भी कई तरीके की सुविधाएं सरकार द्वारा दी गई हैं। तो अब थोड़ा सा हमारे यहाँ ऐसा नहीं है कि पहले के मुकाबले मेवात बहुत आगे है अब, और शिक्षा में भी बहुत आगे है, चिकित्सा में भी बहुत आगे है। और जहाँ तक सरकारी नौकरियों की बात है तो बिना खर्ची बिना पर्ची की जो बात बार बार चलती है, उसमें बहुत ज़्यादा योगदान मेवात का रहा है और सरकार का पूरा फोकस है हमारे आज भी मेवात के प्रति। जो ये ठीक है कि सभी जिलों का विकास सरकार को करना है और करना चाहिए, मगर मेवात से कुछ ज़्यादा ही अटैचमेंट है उसके प्रति। इनकी सोच दूरगामी सोच है कि कैसे उसको पिछड़े जिलों से अगड़े जिलों में लाया जाए, उसके प्रति सरकार पूरी तरह से प्रतिबद्ध है।
एक बात खासकर बोली जाती है नूह इलाके के बारे में कि किसी अधिकारी के अगर रड़क निकालनी हो तो नूह ट्रांसफर कर दो, ये कहाँ से आ गई फिर चीजें?
ये जी पहले की बात थी, क्योंकि पहले वहाँ सुविधाओं का अभाव था, रहने की अधिकारियों को पूरी मकान, रहने की सुविधा या उनके बच्चों की एजुकेशन से रिलेटेड बहुत सी चीज़ें ऐसी थी जो थोड़ा सा बाहर का आदमी सोचता था कि यार मैं परिवार के साथ कैसे रहूँगा, कैसे खाने पीने की, एक दिमाग में ये था कि वहाँ हिंदू व्यवस्थाएं नहीं मिलेंगी खाने के हिसाब से, उस तरीके की एक सोच थी। मगर अब वो चीज़ नहीं है। अब हमारे यहाँ खूब अधिकारी हैं, खूब बड़े बड़े अधिकारी बाहर से भी, बल्कि अन्य प्रदेशों से भी I S I P S हमारे यहाँ नौकरी करके गए हैं।
दीपक जी खरखोदा में मौजूद हैं, खरखोदा पर आते हैं। पवन को टिकट मिली है और पिछले कई चुनाव मैंने देखे भी हैं कि थोड़े से मार्जिन से बात नहीं बनती है, अब की बार किस तरीके की एश्योरिटी आप दे सकते हो?
देखिए, पवन भाई पिछले पंद्रह साल से संघर्ष कर रहे हैं और इनका संघर्षमय जीवन रहा है। बड़े ही धार्मिक हैं, बड़े ही एक सात्विक सोच के इंसान हैं और इन्होंने जो लोगों के प्रति जो इनका प्यार है, मैं इनसे लगभग पिछले पंद्रह सत्रह साल से व्यक्तिगत जुड़ा हूँ, पारिवारिक। हर प्रोग्राम में मेवात तक भी इनका पूरा, चाहे पलवल है, चाहे मेवात है हमारी, चाहे इधर गुड़गामा में भी इनके बहुत से ऐसे साथी हैं जो इनसे व्यक्तिगत जुड़े हुए हैं। ये जिस इंसान से एक बार पवन भाई मिल लेते हैं वो इंसान कहीं ना कहीं से इतना प्रभावित हो जाता है कि वो इनको छोड़ नहीं पाता। और रही बात खरखौदा की, यहाँ के तो ये इनका समझो कि ये बाय बर्थ यहीं के हैं, तो यहाँ के लोगों के दिलों में जो इनके प्रति प्यार है वो बहुत कम अमूमन ऐसे नेता होते हैं जिनके प्रति एक आत्मिक भाव हो। नेता तो पार्टी ने जिनको टिकट दिए सब सभी के साथ लगे हुए हैं, पर पवन भाई के अंदर जो है वो आत्मिक लगाव है, इनके प्रति लोगों की भावनाएं जुड़ी हुई हैं। तो परमात्मा ने चाहा तो अब की दफा इनको ये विधानसभा जरूर।
धन्यवाद। हाँ जी दीपक जी। और नवीन भी मेरे साथ मौजूद हैं, खरखोदा की राजनीति को अच्छे से जानते हैं और समस्याओं को भी जानते हैं। अ, नवीन भाई, क्या लग रहा है आपकी बार?
देखिए, अब की बार BJP सरकार, हमारे जो पवन भाई है ये पिछले 10 साल से 15 साल से हल्के में लगातार ग्राउंड में रहते हैं और लोगों के बीच सुख में दुख में हमेशा आगे रहते हैं। और यहाँ पे जो congress के एमएलए है वो एक तो बाहर ही उन पर ठप्पा लगा हुआ है कि बाहर के है, दूसरा ये है कि भाई कोई समस्या के लिए हम उनके पास गए तो ये कहना कि भाई मैं क्या करूँ, मैं तो सरकार नहीं है, सरकार में हाथ नहीं है। एमएलए हो आप, एमएलए का काम होता है कि अधिकारियों पर दबाव डालकर काम करवाने लगोगे, अगर वो काम ही नहीं होंगे तो फिर क्या फ़ायदा आपका एमएलए बनने का। तो पवन भाई है, हमेशा आगे रहते हैं और सब के सुख दुख में आगे रहते हैं।
नवीन जी, क्या मुख्य समस्याएं खरखोदे की हैं जो जनता दस साल से मांगती आ रही है?
देखिए, समस्या तो यहाँ पे इतनी है कि अंबार लगा हुआ समस्या हुआ तो इसमें सबसे बड़ी समस्या है पानी निकासी की समस्या। पानी निकासी का ऐसा हाल है, आप शहर में किसी भी सड़क से एंट्री करोगे ना, आपको पानी खड़ा मिलेगा रोड पे। बहुत बुरा हाल है, करोड़ों की यहाँ बजट आ चुकी है, ग्रांट आ चुकी है, लेकिन लगाने वाला कोई नहीं था यहाँ पे।
तो सारे पैसे वो इधर उधर हो गए और अब तो उसका समाधान नहीं हो पाया है। सफाई की भी समस्या है और जो गाँवों की समस्याएं हैं वो तो अलग है ही, कहीं पानी की समस्या है, कहीं कुछ समस्या है, तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि इस चीज़ इस कारण पिछड़ गई है क्योंकि यहाँ का जो एमएलए था वो उस पार्टी के वो सत्ता में नहीं था, तो इसका भी खामियाजा भुगतना पड़ा है यहाँ की जनता को। इस बार हमें पूरा यकीन है कि भाजपा की सरकार आएगी और हमारे जो पवन भाई है वो विधानसभा में जाकर बैठेंगे।
एक आपने आरोप लगाया कि जयवीर को बाहरी एक आदमी है, लेकिन पवन पर भी एक आरोप लगता आया कि पार्टी बदल लेता है बहुत जल्दी, तो भरोसा लोग नहीं कर पा रहे कि आप congress में थे, आप JJP में आ गए, आप BJP में आ गए, तो इससे कैसे टैकल कर पाओगे?
देखिए, मैं अगर मैं अपनी बात करूं, अगर मान लीजिए मैं भी हूँ तो कहाँ जाएंगे? जहाँ पर लोग होंगे, जहाँ पर आम जनता होगी, नेता वही है जो वहाँ पे चला जाए उनके साथ। अब लोग खड़े हैं किसी और के पाड़े में और आप खड़े हो अकेले किसी और जगह पे, तो फ़ायदा नहीं उसका चीज़ का। तो जहाँ पे लोग हैं, जहाँ पे आम जनता है, वहीं पे नेता को रहना चाहिए ताकि उनके बीच में रहे, उनके जो सुख दुख है उनको समझे। और पार्टियाँ ऐसी हैं कि आप जो BJP में आ गए, पहले BJP में आए थे लेकिन किसी कारण टिकट नहीं मिल पाई थी, तो वो एंड मौके पर JJP चले गए थे, लेकिन इनकी आस्था BJP में शुरू से थी और इस बार BJP ने टिकट दे दिया है, तो इस बार तो ये इनकी नैया पार लगेगी।
एक और पीछे इलेक्शन हुए अभी लोकसभा के, उसमें BJP का प्रत्याशी यहाँ से जीत नहीं पाया, अब वो प्रदेश अध्यक्ष भी हैं, लेकिन फिर आप कह रहे हो कि kharkhoda से अब की बार ये होगा।
देखिए, लोकसभा के अलग मैटर था, उसमें बहुत सारी चीज़ें अलग थी, बहुत सारे मुद्दे अलग थे। विधानसभा में अलग मुद्दे आ गए हैं। विधानसभा में मोस्टली जो वोट पड़ती है वो पड़ती है कैंडिडेट के चेहरे पे, लोकसभा में जो वोट पड़ती है वो पड़ती है पार्टी के चेहरे पे। अब विधानसभा में पहली बार भी दो गलती BJP कर चुकी थी कि बाहरी जो प्रत्याशी थे उनको बार बार टिकट दी थी BJP ने। इस बार लोकल प्रत्याशी हमारा आया है, पवन भाई हमारे आए हैं, वो हमेशा उनकी, मतलब मैं कहूँ कि उनकी खुद की होल्ड इस हल्के में इतनी है कि निर्दलीय जो चुनाव लड़े थे वो सेकंड नंबर पे आए थे और आज BJP में आए हैं, तो मा-, मान के चलिए कि एक तरफा जीत यहाँ पे हल्के में होने वाली है और सभी कार्यकर्ता हमारे मुस्तैद है, तैनात है और इस बार बढ़िया जीत BJP खाते में जाएगी।
तो दोस्तों, BJP के कुछ समर्थक हमारे साथ मौजूद थे, हमने इनसे बात की। देखना तो अब जब वोट डलेंगी तभी होगा कि कहाँ kharkhoda के विकास को लेके जाएंगे या किसके सिर पर जीत का जो ताज है वो सजेगा। मेरा नाम है सनी कौशिक, kharkhoda से आपके साथ जुड़ा हूँ। नमस्ते।
Jhalko jhalko.